अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो सबसे पहले दोस्तों ये खबर आ रही कतर से, Thai PM meets Qatar ambassador. दोस्तों थाईलैंड के जो प्राइम मिनिस्टर है पेरियार चैन ओचा साहब ने कल जुमा के दिन दोस्तों जो कतर के जो एम्बेसडर है अहमद बिन अली अल तमीमी साहब से कल मुलाकात की। दोस्तों जैसा कि आप फोटो में देख सकते हैं दोनों देशों के एम्बेसडर जो है मिनिस्टर वगैरह बैठे हुए हैं। दोनों देशों के तरक्की के बारे में, दोनों देशों के रिश्ते कैसे अच्छे होंगे, ये सब चीज़ों के बारे में बातचीत हुई है। अगली खबर साथियों हमारे HMC temporary shift Al Wakra hospital obstetric department ICU। दोस्तों हमद मेडिकल कॉरपोरेशन है जिसे एमसीसी कहा जाता है, वो अल वकरा हॉस्पिटल दोस्तों एक डिपार्टमेंट को मतलब ट्रांस मतलब टेम्पोररी दोस्तों वहाँ पे ट्रांसफ़र किया गया। कौन से डिपार्टमेंट को? ऑब्स्टेट्रिक्स जो डिपार्टमेंट होता है उसे ट्रांसफ़र किया गया, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे कुछ काम वगैरह होना बाकी है, जो कि दोस्तों ये जो ट्रांसफ़र हुआ सात और आठ तारीख में दो दिन के लिए दोस्तों ये ट्रांसफ़र रहेगा। तो दो दिन के लिए दोस्तों वहाँ पे यदि आप जाओगे तो ये डिपार्टमेंट आप चले जाइए, वहाँ पे गेट नंबर तीन पे यहाँ पे आपका काम हो जाएगा। अगली खबर साथियों हमारी poor visibility expected today as well. दोस्तों आज के दिन वहाँ पे जो विजिबिलिटी यानी दोस्तों कोहरा बहुत ही ज़्यादा कतर में था। यदि आप कतर में दोस्तों अभी होगे तो आपको महसूस हुआ होगा कि आज कतर में कोहरा यानी कुहासा बहुत ही ज़्यादा था, बहुत ही कम दिखाई दे रहा था, ठंड काफ़ी ज़्यादा थी दोस्तों और हवाएं भी काफ़ी तेज़ चल रही थी, ठंड भी काफ़ी ज़्यादा था, ऐसा मौसम विभाग के द्वारा भी बताया गया है। अगली खबर साथियों हमारी education minister call on teacher for opportunity public school. दोस्तों एजु, एजुकेशन जो मिनिस्टर है जो सेकेंडरी स्कूल के दोस्तों ओपन हो दोस्तों वहाँ पे कतरी को और नन कतरी टीचर को वहाँ पे बुलाया गया, तो क्या ताकि उन लोगों को वहाँ पे मतलब टीचर के लिए वहाँ पे नौकरी दिया जा सके। तो दोस्तों बताना चाहूँगा आपको ये दो हज़ार इक्कीस से लेकर बाईस तक की दोस्तों ये अनाउंसमेंट किया गया। तो जो भी टीचर वगैरह वहाँ पे थे मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन हायर एजुकेशन की तरफ से वहाँ पे बुलाया गया। अगली खबर साथियों आ रही Qatar skydive parachute set Guinness world record. दोस्तों जैसा कि फोटो में देख सकते हैं एक पैराशूट उड़ते हुए, जिसमें दोस्तों सारा का सारा जो सिंबल दिख रहा है आपको वो कतर का फ्लैग का है। तो दोस्तों एक तरह का ये रिकॉर्ड बना गया, पच्चीस पैराशूट दोस्तों एक साथ वहाँ पे उड़ान भरी और दोस्तों एक तरह का ये रिकॉर्ड बना दिया है। दोस्तों ये एक, एक मतलब वहाँ पे फॉर्मेशन बनाया गया जो कि जीनियस वर्ल्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम आ चुका है। अगली खबर साथियों आ रही Masil market 3.5 million KG of local produce vegetable last month. दोस्तों बताना चाहूँगा काफ़ी अच्छी खबर है साथियों, वहाँ पे दोस्तों जो वहाँ लोकल जो वेजिटेबल होता है वहाँ का कतर का, तो बताया गया है दोस्तों वहाँ पे जो लोकल वेजिटेबल लोकल जो वेजिटेबल है वहाँ 3.5 मिलियन किलोग्राम तक दोस्तों वहाँ पे मतलब बिक्री हुआ करीब एक महीने के अंदर। तो मसील जो मार्केट है दोस्तों वहाँ पे एग्री सर्विस कंपनी द्वारा ये बताया गया है कि 3.5 million KG local produce vegetable Qatari market Qatari market में 2021 के जनवरी महीने में दोस्तों ये हुआ है। तो दोस्तों ये काफ़ी बड़ी दोस्तों बिजनेस इस महीने देखी गई है।
अगली खबर साथियों दोस्तों M O T S announce suspension rental service for the boats. दोस्तों जो मिनिस्ट्री ऑफ जो ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन है उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया, जितने भी बोट्स वगैरह जो भाड़े पे लिया जाता था उन सभी को दोस्तों फिलहाल अभी जो भाड़े का दोस्तों जो सिस्टम है वो फिलहाल अभी बंद किया गया है कुछ दिनों के लिए कोविड नाइन्टीन के चलते। तो फिलहाल साथियों यदि आप कतर गए हो, यदि आप बोटिंग करना चाहते हो तो आप फिलहाल अभी नहीं कर पाओगे, क्योंकि वहाँ पे कतर जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की तरफ से फिलहाल अभी टेम्पोररी सस्पेंड किया गया है। तो ये कुछ अपडेट थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।